Hello, welcome to the my channel Diamond Super Study Classes. और आज मैं आप लोगों को जो क्लास 10th का जो सप्लीमेंट्री रीडर्स है, जो the inventor who kept his promise, हमारा जो पहला चैप्टर था वो मैं पढ़ा रहा था आप लोगों को। और इसका जो पार्ट वन था इसको मैं काफ़ी दिनों से, काफ़ी दिनों पहले ही मैंने इसको पढ़ाया था और आप लोगों को काफ़ी इंतज़ार करना पड़ा होगा इसके पार्ट टू का। मैंने बताया था जल्दी ही आपको पार्ट टू देंगे, लेकिन पार्ट टू बनाने में बहुत ही अड़चन आ गई, मतलब कि बहुत ही प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गए, क्योंकि मैंने सेकंड पेपर स्टार्ट कर दिया था तो फर्स्ट पेपर थोड़ा रोक रखा था मैंने, इसलिए। ओके, जो देखिए ये हमारा जो पहला चैप्टर है थॉमस अल्वा एडिसन जी के द्वारा लिखा गया है और बहुत ही अच्छा चैप्टर है। मैंने बताया था इसमें एडिसन जी के बारे में बात की गई है और उनकी छोटी-छोटी कहानियों के बारे में बताया गया है, है ना। तो आइए हम लोग देखते हैं, हमने जहाँ तक आप लोगों को पार्ट वन में पढ़ा दिया था उसके आगे हम पार्ट टू में आप लोगों को पढ़ाएंगे। ओके, चलिए आइए देखते हैं हमने कहाँ तक आप लोगों को पढ़ाया था। आप लोगों को हो सकता है याद भी हो, है ना। मैंने बताया था कि यहाँ पर जो थॉमस अल्वा एडिसन, जो एडिसन थे वो क्या कर रहे थे, एक मिक्सचर बना के लेके गए थे। किसके पास? एक छोटी लड़की के पास, गरीब बेचारी लड़की थी उसकी नौकरानी, उसके पास लेके गए थे और कह, मतलब कि उसको वो पिला दिया उन्होंने, उसने पिला दिया था, है ना, जब छोटे बच्चे थे। कौन? एडिसन। और वो क्या हुआ, जब मतलब मिक्सचर को पी लिया तब उसके बाद क्या हुआ, यहीं से हमारी कहानी स्टार्ट होनी थी। यहाँ तक देखिए बताया था मैंने। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आगे अपनी कहानी। The poor girl believed him and drank the mixture. Poor girl मतलब बेचारी लड़की ने, बिलीव्ड विश्वास कर लिया, हिम उस पर, एंड ड्रैंक द मिक्सचर, और ड्रैंक मतलब पी लिया, the mixture P गई, the mixture मतलब उसी घोल को, वही जो मिक्सचर था उसने जो बना के दिया था उसको। तो उस बेचारी लड़की ने उस पर विश्वास कर लिया और उस मिक्सचर को पी गई। वेल अच्छा, she did not fly but she fell ill. She did not fly but she fell ill. अच्छा, वह मतलब उड़ी तो नहीं, शी डिड नॉट फ्लाई वह उड़ी तो नहीं, बट लेकिन शी फेल इल, लेकिन वह क्या हो गई, बीमार पड़ गई। मतलब कि वह उड़ी तो नहीं लेकिन वह बीमार जरूर पड़ गई, है ना। ये देखिए अब क्या हो गया। Young Edison mothers mothers warned him not to do so, to do such silly experiments. Young Edison जो छोटे बच्चे, छोटे एडिसन की मदर मा, माता ने वार्न उसको चेतावनी दी, हिम उसे मतलब क्या लिया, उसको को क्या चेतावनी दिया, not to do such silly experiments, ऐसे मूर्खतापूर्ण एक्सपेरिमेंट्स मतलब परीक्षण करने के लिए, मतलब कि वो ऐसे मूर्खतापूर्वक पूर्वक जो परीक्षण कर रहा है वो यहाँ ना करे, है ना। उसको क्या किया, वार्न किया उन्होंने, है ना।
चलिए आगे देखते हैं। Once he went to a poultry farm with his mother. देखिए वो वाली कहानी वहाँ तक हो गई। अब ये दूसरी घटना है। वंस ही वेंट, एक बार ही वेंट वह गया टू ए पोल्ट्री फार्म मतलब एक मुर्गी फार्म है ना, जानते होंगे सभी लोग। विद हिज मदर अपनी माँ के साथ। एक बार वह अपनी माँ के साथ मुर्गी फार्म गया। देयर ही सा आ हेन, वहाँ पर ही सा उसने देखा, सा मतलब देखा, आ हेन मतलब एक मुर्गी, वहाँ पर उसने एक मुर्गी देखा। It was sitting on its eggs, यह बैठी थी। इट वाज सिटिंग यह बैठी थी, इट्स एग्स मतलब अपने, ऑन इट्स एग्स मतलब अपने अंडों पर, यह अपने अंडों पर बैठी थी। He asked his mother about it and she answered. He asked उसने पूछा, हिज मदर अपनी माँ से, अबाउट इट इसके बारे में, एंड शी आंसर्ड और उसने, और उन्होंने जवाब दिया। मतलब जब उसने क्वेश्चन किया उनसे अपनी माँ से, तब उन्होंने क्या किया, जवाब दिया। The hen is hatching his its eggs, मुर्गी, द हेन मुर्गी इज हैचिंग मतलब कि सराह रही है, मुर्गी से रही है, इट्स एग्स मतलब अपने अंडों को, होता नहीं है मुर्गी सेती है अपने अंडों को, है ना। After some time chickens will come out of the eggs. After some time कुछ समय बाद, चिकन्स मतलब चूजे, चूजे विल कम बाहर आए, आउट ऑफ द एग्स उन्हीं अंडों से, उन्हीं अंडों से कुछ, कुछ चूजे बाहर निकल कर आए। Okay, why can not I hatch eggs, why can not, अब देखिए उसके माइंड में आ गया क्वेश्चन तुरंत से कि why can not I hatch eggs, मैं क्यों नहीं हैच एग, एग्स मतलब से सकता हूँ अंडों को, मैं क्यों नहीं से सकता हूँ अंडों को, ठीक है। दो, दो यंग एडिसन, यद्यपि जो छोटा एडिसन था, the next morning he got a dozen eggs and sat on them. अब देखिए यहाँ पे कैसी सिली फूड जो इसका परीक्षण है, यही सब मूर्खतापूर्वक उनके परीक्षण हुआ करते थे एडिसन के, है ना। तो नेक्स्ट मॉर्निंग अगली सुबह, he got a dozen eggs and sat on them, वह ले आया एक डजन, एक दर्जन अंडे, and sat of, sat on them और उन पर बैठ गया, ठीक है, उन पर बैठ गया। He got up after some time but he did not find any chickens, उसने मतलब कि नहीं पाया। He got up after some time, उसने कुछ समय बाद, उम, क्या पाया, मतलब कि but he did not find any chickens, कुछ समय हो गया और जब वह खड़ा हुआ तब उसने कोई भी चूजा नहीं पाया। He did not find any chickens, उसने कोई भी चूजा नहीं पाया। He had only smashed the eggs and spoiled his shorts. He had only smashed, उसने केवल बर्बाद कर दिया था द एग्स अंडों को, and spoiled hits spoiled his shorts, और अपनी नेकर को, जो मतलब कि उसकी जो अंडरवियर थी उसको उसने क्या किया था, बर्बाद कर दिया था। Okay, he got a good beating from his mother that day. He got a good beating, उसने पाई एक अच्छी पिटाई, फ्रॉम हिज मदर मतलब अपनी माँ से, दैट डे उस दिन, उसने अपनी माँ से उस दिन एक अच्छी पिटाई पाई। चलिए यहाँ तक हमारा ये इतना हो गया। इसके आगे मैं आप लोगों को फिर पार्ट थ्री में आप लोगों को पढ़ाऊँगा, ठीक है। थोड़ा थोड़ा पढ़िएगा, बस थोड़ा थोड़ा खाइए, थोड़ा थोड़ा पचाइए, है ना। ज़्यादा हो जाएगा तो ओवरफ्लो हो जाएगा। ओके, चलिए बस नेक्स्ट में हमारा जो वीडियो होगा वो जल्दी ही आप लोगों को मिलेगा। ओके, चलिए ठीक है, धन्यवाद।